श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि रक्षाबंधन का त्यौहार बहुत जल्द आने वाला है, पर इस बार भी सभी लोगों के मन में एक बहुत बड़ा संशय बना हुआ है कि आखिर रक्षाबंधन किस दिन है, हमें किस दिन रक्षाबंधन मनाना चाहिए और आखिर ये भद्राकाल क्या है, भद्राकाल के आने से क्या हम रक्षाबंधन नहीं मना सकते और अगर रक्षाबंधन मनाना भी है तो किस तारीख को मनाना है, 30 अगस्त को मनाना है या 31 अगस्त को मनाना है और किस समय मनाना है। ये सभी प्रश्न अभी इस समय आपके मन में घूम रहे हैं और अभी रक्षाबंधन आने में समय भी है, तो इसीलिए आप पहले ही समझ लीजिए, क्योंकि उस वक्त लोग आपको और गुमराह करेंगे कि आप इस समय रक्षाबंधन मनाइए, इस समय रक्षाबंधन मनाइए। इस वीडियो में हम आपको अच्छे से समझाने वाले हैं कि आखिर रक्षाबंधन आपको किस दिन मनाना चाहिए, क्यों मनाना चाहिए और कैसे मनाना चाहिए। सारी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगी। साथ ही में भद्रा का जो आप लोगों के मन में एक संशय बना हुआ है कि आखिर ये भद्रा काल होता क्या है, ये संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलने वाली है। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, आप लोग ये समझ लीजिए कि ये जो रक्षाबंधन का पर्व पड़ता है, रक्षाबंधन का पवित्र त्यौहार आता है, ये आता है सावन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को, जो कि पड़ रही है इस बार 30 अगस्त 2023 को, और इसी दिन यहाँ पर रक्षाबंधन भी पड़ रहा है। ठीक है, जिसे आप लोग अपने कैलेंडर में आराम से देख सकते हैं। सभी लोगों को पता है कि 30 अगस्त 2023 को ही यहाँ पर रक्षाबंधन है, पर आप लोग यूट्यूब पर और बहुत सारी जगहों पर ये चीज़ सुन रहे हैं कि 30 अगस्त को रक्षाबंधन मनाना सही नहीं है क्योंकि इस दिन भद्रा काल है। तो आखिर रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल क्या होता है, रक्षाबंधन किस समय से शुरू हो रहा है और कब तक चलने वाला है, ये हम लोग सबसे पहले जान लेते हैं, है ना। सबसे पहली चीज़ दोस्तों, रक्षाबंधन जो है वो 30 अगस्त 2023 को ही है और इस दिन 30 अगस्त 2023 को सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से रक्षाबंधन का त्यौहार शुरू होगा। दस बजकर अंठावन मिनट से पहले कोई रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं होगा, ना ही कोई पूर्णिमा तिथि होगी, है ना। तो 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से ही पूर्णिमा तिथि शुरू हो रही है, मतलब रक्षाबंधन का त्यौहार शुरू हो रहा है और यही रक्षाबंधन का त्यौहार पूरा चलने वाला है अगले 31 अगस्त सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक। ठीक है, मतलब शुरू होगा 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से और ये रक्षाबंधन का त्यौहार और पूर्णिमा तिथि चलेगी अगले दिन 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक, है ना। तो ये समय है जिस समय पर रक्षाबंधन का पूर्ण त्यौहार है और पूर्ण तिथि मतलब पूर्णिमा तिथि भी है। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ आती है कि आखिर इस समय के बीच में एक भद्राकाल बहुत बड़ी चीज़ आ रही है कि आखिर ये भद्राकाल क्या है और ये भद्राकाल कब पड़ रहा है। दोस्तों पिछले कुछ सालों में अगर देखें तो ये भद्राकाल हर बार रक्षाबंधन के बीच में आ रहा है, जिसकी वजह से रक्षाबंधन का जो त्यौहार है, रक्षाबंधन में जो भाइयों की लाई पर राखी जिस समय पर हम अपने मन से बांध लेते थे या कोई भी शुभ समय देखकर बांध लेते थे रक्षाबंधन के दिन, वो इस बार भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि इस बार भद्रा काल का समय बहुत लंबा है, वो भी रक्षाबंधन के दिन ही, है ना। सबसे पहली चीज़ आप लोग ये समझ लीजिए कि आखिर इस रक्षाबंधन के दिन भद्रा काल किस समय से लेकर किस समय तक चलेगा, उसके बाद में हम आपको बताएंगे कि आखिर ये भद्रा काल होता क्या है, है ना। तो देखिए, पूर्णिमा तिथि और रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वो 30 अगस्त 2023 को दस बजकर सुबह अंठावन मिनट से शुरू हो जाएगा। साथ ही में दोस्तों भद्रा काल का जो समय है वो भी 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से ही शुरू होगा। मतलब कि रक्षाबंधन की तिथि शुरू होने के साथ साथ में या पूर्णिमा तिथि की शुरू होने के साथ साथ में यहाँ पर भद्रा काल भी एक साथ ही शुरू होगा। सबसे बड़ी चीज़ आप लोग यहाँ पर ये सुन लीजिए, ठीक है। अब ये जो भद्रा काल का ये जो समय है ना, ये चलने वाला है 30 अगस्त को रात्रि को नौ बजकर एक मिनट तक। समझ गए आप लोग, मतलब 30 अगस्त को रात्रि को नौ बजकर एक मिनट तक ये भद्रा काल का समय चलने वाला है। इस बीच में आप लोगों को क्या नहीं करना है वो हम आपको बताते हैं। सबसे पहले हम आपको ये बताते हैं कि आखिर भद्रा काल होता क्या है। दोस्तों भद्रा काल एक ऐसा समय होता है जिस समय के बीच में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं, कोई भी अच्छे कार्य नहीं किए जाते हैं। और रक्षाबंधन का त्यौहार एक बहुत ही पवित्र त्यौहार है जिसमें बहुत ही शुभ कार्य किए जाते हैं ना। तो आपको इस भद्रा काल में भूल कर भी इस भद्रा काल के बीच के समय में रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाना है। अब आप कहेंगे तो फिर हम कब मनाएं, ये सभी जानकारी आपको वीडियो के आखिरी में जानने को ज़रूर मिलेगी, है ना। उससे पहले आप लोग ये जान लीजिए कि जो भद्रा का जो समय है ना, इस समय राखी क्यों नहीं बांधी जाती है। क्योंकि दोस्तों भद्रा के समय पर ही जो रावण की बहन सूपनखा थी ना, सूपनखा ने रावण को राखी बांध दी थी, जिसकी वजह से रावण का सर्वनाश हो गया था। इसी वजह से यही होता है भद्रा काल, क्योंकि इसी भद्रा काल के बीच में रावण की बहन सूपनखा ने रावण को राखी बांधी थी और उसका सर्वनाश हो गया था। तो इसीलिए ये समय शुभ नहीं माना जाता है और भद्रा काल के समय के बीच में कभी भी राखी नहीं बांधी जाती है ना। और जो भद्रा है ना, वो शनिदेव की बहन भी है, है ना। इस बात को भी आप लोग स्मरण में रखिएगा। तो दोस्तों आखिर करना क्या है, देखिए भद्रा काल के समय में आपको रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाना है। मतलब कि 30 अगस्त को सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से जब से रक्षाबंधन का त्यौहार शुरू हो रहा है, जब से लेकर 30 अगस्त को ही रात्रि को नौ बजकर एक मिनट तक आपको कोई भी किसी भी तरीके का रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मनाना है, क्योंकि इस बीच में कोई भी शुभ मुहूर्त है ही नहीं जिस समय आप लोग रक्षाबंधन मना सकते हैं, है ना। अब बहुत सारे लोगों को चालाक होंगे और उनके मन में ये बात आएगी कि 30 अगस्त को रक्षाबंधन तो है, है ना, ये बात आप लोग जानते हो, तो हम 30 अगस्त को ही सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से पहले राखी बांध लेंगे, हो गया हमारा त्यौहार। नहीं नहीं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों जो रक्षाबंधन और पूर्णिमा तिथि शुरू होगी वो 30 अगस्त को दस बजकर अंठावन मिनट से ही शुरू होगी, इसके पहले शुरू नहीं होगी। इस बात का ध्यान रखिएगा। इससे पहले अगर आप लोग राखी बांधते हैं तो वो रक्षाबंधन के त्यौहार में नहीं आएगा, है ना। सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से तीस अगस्त को ही जो है राखी का त्यौहार शुरू होगा, रक्षाबंधन का त्यौहार शुरू होगा, पूर्णिमा तिथि का त्यौहार शुरू होगा। तो इससे पहले आप लोग राखी नहीं बांध सकते और दस बजकर अंठावन मिनट के बाद भी नहीं बांध सकते, क्योंकि फिर भद्रा काल शुरू हो जाएगा, जो कि जिस समय कोई भी शुभ कार्य अच्छे कार्य नहीं किए जाते हैं। और ये जो भद्रा काल चलने वाला है ये तीस अगस्त को ही रात्रि को नौ बजकर एक मिनट तक चलने वाला है। तो सुबह के दस बजकर अंठावन मिनट से लेकर रात्रि के नौ बजकर एक मिनट तक कोई भी राखी नहीं बांधेगा, कोई भी रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं बांधेगा। ये बिल्कुल सच्चाई है और हर जगह पर आप लोग देख लेना, यही चीज़ें आप लोगों को बताई जाएंगी। तो आखिर रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाया जाए, राखी कब मन, मानी जाए और जो रक्षाबंधन का त्यौहार है अपने भाइयों के लाई पर राखी कब बांधे, वो भी आप लोग सुन लीजिए। देखिए, भद्राकाल जो है वो रात्रि को 30 अगस्त को ही रात्रि में नौ बजकर एक मिनट पर समाप्त हो रहा है। तो रात्रि को ही नौ बजकर एक मिनट के बाद से कभी भी आप राखी बांध सकते हैं, है ना। और 30 अगस्त को रात्रि को नौ बजकर एक मिनट के बाद से अगली सुबह मतलब 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले तक आप रक्षाबंधन का त्यौहार मना सकते हैं, अच्छे से मना सकते हैं। भले ही आप लोग आधी रात में राखी बांध रहे हो तो चलेगा, पर भूल कर भी भद्रा काल में राखी मत बांधना, है ना। तो 30 अगस्त को रात्रि को नौ बजकर एक मिनट के बाद से ही आप लोगों को राखी का, रक्षाबंधन का त्यौहार मनाना शुरू करना है। मतलब अपने भाइयों की कलाइयों पर आप लोगों को राखी बांधना है। रात्रि को नौ बजकर एक मिनट के बाद से सुबह इकतीस अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट के पहले कभी भी आप लोग राखी बांध सकते हैं। भले ही आधी रात में भी बांधोगे तो भी चलेगा, पर इसी समय के बीच में आपको राखी बांधना है। और सुबह भी आप लोग बांध सकते हो सात बजकर पाँच मिनट से पहले इकतीस अगस्त को, है ना। अब बहुत सारे लोग ये भी कहेंगे हम तो इकतीस अगस्त को रक्षाबंधन का त्यौहार मना लेंगे सुबह सुबह, है ना। तो देखो, इकतीस अगस्त को अगर आप लोग सात बजकर पाँच मिनट तक कभी भी रक्षाबंधन का त्यौहार मना लेते हो तो वो मान्य रहेगा, पर इकतीस अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट के बाद अगर आप लोग रक्षाबंधन का त्यौहार मनाते हो तो वो मान्य नहीं रहेगा। और जो लोग इकतीस अगस्त को सात बजकर पाँच मिनट के बाद से पूर्णिमा तिथि मानेंगे वो भी मान्य नहीं रहेगी, क्योंकि उस दिन पूर्णिमा तिथि मान्य ही नहीं रहेगी। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि जो मतलब पूर्णिमा तिथि है और जो रक्षाबंधन का त्यौहार है वो इकतीस अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट पर पूर्ण हो जाएगा, जिससे जिसके कारण जो मतलब सूर्योदय उस दिन होगा, उस सूर्योदय के समय से जो ये रक्षाबंधन का त्यौहार समाप्त होगा, इस समय के जो बीच का समय होगा वो दो घंटे चौबीस मिनट से कम होगा। और जो समय दो घंटे चौबीस मिनट से कम होता है उस दिन वो तिथि नहीं मानी जाती है जो कि मतलब उस समय तक आ रही है। इसका मतलब ये है कि दो घंटे चौबीस मिनट पूरे हो ही नहीं रहे हैं इस पूर्णिमा तिथि के पूर्ण होने तक, जिसके कारण जो है इकतीस अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट तक ही रक्षाबंधन का त्यौहार रहेगा, पूर्णिमा तिथि रहेगी। इसके बाद से कोई भी पूर्णिमा तिथि नहीं रहेगी, ना ही रक्षाबंधन का त्यौहार रहेगा, है ना। रक्षाबंधन का शुभ मुहूर्त सिर्फ सात बजकर पाँच मिनट के पहले तक ही रहेगा। इस बीच में आप कभी भी आप लोग राखी बांधोगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। पर भूल कर भी भद्रा काल में राखी नहीं बांधना, इस बात का आपको ध्यान रखना है। हमने आपको रक्षाबंधन से जुड़े हुए ये आपके मन में जो प्रश्न आ रहे थे उनको अच्छे से समझाने की कोशिश करी है कि आप लोग इस मतलब जो संशय सभी लोगों के मन में एक आ रहा है इसको अच्छे से क्लियर कर लो और आप लोग भी सही समय पर रक्षाबंधन का त्यौहार यहाँ पर मना लो, है ना। तो दोस्तों आखिरी के कुछ अंतिम शब्दों में हम आपको एक अच्छे तरीके से बहुत ही कम शब्दों में बताते हैं कि आखिर रक्षाबंधन का त्यौहार कब मनाना है, किस समय मनाना है और कैसे मनाना है। देखिए, रक्षाबंधन का जो त्यौहार है वो 30 अगस्त 2023 के दिन ही है, पर सुबह सुबह दस बजकर अंठावन मिनट से यह जो रक्षाबंधन का त्यौहार है ये शुरू होगा, पर इसी समय से भद्रा काल भी शुरू होगा, जिसके कारण आप लोग इस दिन 30 अगस्त को रक्षाबंधन नहीं मना सकते। पर सुबह सुबह नहीं मना सकते, सुबह के दस बजकर अंठावन मिनट से रात्रि को नौ बजकर कितने एक मिनट तक नहीं मना सकते। रात्रि को नौ बजकर एक मिनट के बाद 30 अगस्त को आप लोग कभी भी रक्षाबंधन मना सकते हो, जो कि 31 अगस्त को सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले आप लोग कभी भी मना सकते हो। पर 31 अगस्त को भी सात बजकर पाँच मिनट के बाद रक्षाबंधन का त्यौहार नहीं मना सकते, पर सुबह सात बजकर पाँच मिनट से पहले इकतीस अगस्त को ही बहुत ही अच्छे अच्छे योग बन रहे हैं, जिस योग में अगर आप लोग रक्षाबंधन का त्यौहार मनाते हैं, अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधते हैं, तो ये बहुत ही ज़्यादा शुभ होगा और रक्षाबंधन का त्यौहार भी आपके लिए बहुत ही फलदायी होगा, पूर्णदायी होगा। तो आप इस समय में ही रक्षाबंधन का त्यौहार मनाएं और भद्रा काल के बीच में कोई भी शुभ कार्य ना करें और इस समय के बीच में रक्षाबंधन का त्यौहार भी ना मनाएं और साथ ही में जो रक्षाबंधन की जो राखी रहती है वो भी अपने भाइयों की कलाई पर ना बांधें। इस बात का आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। दोस्तों आखिरी में कुछ हम आपको एक विशेष मतलब बात बताना चाहेंगे जो कि आप लोगों को ज़रूर ध्यान में रखनी है। बाकी आगे आने वाली वीडियोस में हम आपको रक्षाबंधन से जुड़ी हुई सारी बातें बताएंगे। रक्षाबंधन में भाई अपनी बहन को क्या तोहफे दे जिससे कि हमेशा सब कुछ अच्छा बना रहे, धन धान्य की कभी कमी ना हो, ये सब चीज़ें है ना। पर इस वीडियो में हम आपको एक बहुत अच्छी बात बताते हैं। देखिए, जब रक्षाबंधन के त्यौहार में रात्रि को नौ बजकर एक मिनट के बाद जब भाई अपनी बहन को जो तोहफ़ा देगा, उस तोहफ़े में वो अपनी बहन को एक जो शहद की डिब्बी रहती है ना, वो ज़रूर दे, क्योंकि शहद की डिब्बी जब कोई भाई अपनी बहन को देता है या बहन अपने भाई को देती है तो उसके घर में कभी भी मतलब जो आर्थिक स्थिति रहती है ना वो ख़राब नहीं होती, उसके घर में हमेशा धन संपदा बनी रहती है। अगर कोई भी अपनी भाई या बहन को जो है मतलब जो शहद की एक छोटी सी डिब्बी में शहद रखा हुआ हो, सीसी होती है, वो अगर तोहफे में दे तो वो बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। ठीक है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। बाकी दोस्तों हमने आपको इस रक्षाबंधन से जुड़ी हुई आपके मन में जो भी प्रश्न आ रहे थे वो सारे संशय अच्छे से मिटा दिए हैं। पूर्ण रिसर्च करने के बाद में हमने आपको ये वीडियो दी है, इसलिए आपको इसके बाद अब कोई वीडियो मतलब देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारी वीडियोज़ जब आप देखोगे तो आप कन्फ्यूज़ ही होगे, इसके अलावा कुछ नहीं होगे। बाकी आगे आने वाली वीडियोज़ में जो भी अपडेट्स आती हैं वो आपको ज़रूर बताएंगे। आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। बाकी ये सारी जानकारी रक्षाबंधन से जुड़ी हुई आप हमारी वेबसाइट भोलेनाथ भक्ति डॉट कॉम पर जाकर भी आराम से बैठकर पढ़ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो जानकारी आपको मिलती है वो पूर्ण रिसर्च के बाद बिल्कुल सही जानकारी आपको प्राप्त होती है। कोई भी समस्या आती है कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।